साथियों, कार्यक्रम चलते रहेगी। इस कार्यक्रम को के आयोजन की बात मैं पहले बताना चाहता हूं कि क्यों इसका आयोजन हमने किया। कई बार मुझसे लोग पूछते हैं कि आपने, आप तो एक मजबूत दल के व्यक्ति हैं और आप इस तरह का कार्यक्रम कर रहे हैं, जो लोग आना चाहते हैं उनको रास्ता दे दीजिएगा आने के लिए, आगे में जो खड़े हैं। मैं आपको बताना चाहता हूं कि पिछले दो तीन वर्षों से संविधान की समीक्षा की बात चल रही है। आज हमारे देश को आजाद हुए सत्तर साल हो गए। आजादी के बाद जो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने स्वप्न देखा था, वो स्वप्न कि समाज के अंतिम पायदान पर बैठे लोगों को मुख्य धारा में लाना चाहते थे, लेकिन अब तक सत्तर साल के आजादी के बाद जो देश बुलेट ट्रेन चलाने की बात करता हो, जो देश 708 जैसे बड़ी जहाज, तीन तल्ला जहाज एयरबस चलाने की बात करता हो, जिस देश में एक आदमी का ऐसा मकान हो जो एक ज्योतिषी ने कह दिया कि अब रहने के लायक नहीं है और वो 500 करोड़ का मकान है मुंबई में, और उस देश में अब तक 48% ऐसे दलित बस्ती हैं, ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये सरकारी आंकड़े हैं। 48% वैसे बस्ती हैं दलितों के जहां पीने का पानी उपलब्ध नहीं है। जो भारत सरकार का क्राइम ब्यूरो रिपोर्ट जो है वो लिखता है कि पिछले 10 वर्षों में 66% दलित आदिवासियों पर एट्रोसिटी बढ़ी है। हम आपकी जानकारी में लाना चाहते हैं, जेलों की जो संख्या है उस जेल में सबसे ज्यादा जो आज 70% के जो लोग हैं हमारे वंचित वर्ग के लोग हैं, जो छोटे-छोटे मुकदमों में फंसे हैं। और इसी बीच में आजादी तो नहीं मिली और दुनिया का सबसे बड़ा निरक्षर, सबसे ज्यादा दुनिया का निरक्षर लोग कहीं है अभी भी तो हमारे देश में है।
हमारे यहां स्वास्थ्य की सुविधा नहीं है। स्वास्थ्य की सुविधा का यह हाल है कि सैकड़ों बच्चे ऑक्सीजन के बिना मर जाते हैं और, और भावनात्मक मुद्दों को लेकर के राम जी और सीता जी के स्वागत में सरकारी पैसों को और लाखों दिया जलाने के लिए खर्च कर दिया जाता है। इसका मतलब कि इंसान से ज्यादा मिट्टी के बने भगवान का कीमत है, इंसान का कीमत नहीं है। तो आज ऐसी परिस्थिति है और इसी परिस्थिति में दो तीन व्यवहारिक बात की ओर आपका ध्यान आकृष्ट करना चाहता हूं। हमारे देश में, और मैं खुद भी, अगर मुझे छात्रवृत्ति नहीं मिली होती तो शायद मैं पढ़ नहीं सकता था और यहां नहीं पहुंच सकता था। तो हमारी छात्रवृत्ति हमारे बच्चों को जो मिलती है वो छात्रवृत्ति बंद कर दी गई है और उसको क्रेडिट कार्ड में बदल दिया गया है। तो हमारा ये जो आंदोलन है बच्चों की छात्रवृत्ति को चालू कराने के लिए आंदोलन हमारा है। हमारा जो आंदोलन है, जो रिजर्वेशन नीट में समाप्त कर दिया गया, हम आपको जानकारी देना चाहते हैं, रिजर्वेशन जो था वो नीट में समाप्त कर दिया जाएगा गया है। आपके जानकारी के लिए जो पिछले चुनाव का आंकड़ा मैं पिछले जो नीट की परीक्षा हुई उसका जो आंकड़ा मैं निकाला हूं तो मुझे हैरत होती है देख करके। हैरत इस बात की होती है कि जो 3705 डॉक्टर का चयन किया गया पिछले नीट के चुनाव में, चयन परीक्षा में 3705 और मात्र उसमें से 68 पिछड़ी जाति के बच्चों का चयन हुआ है, मात्र 68। ये आंकड़ा मेरा नहीं है, ये देख सकते हैं मित्रों। ये इसलिए ऐसा हुआ कि डीओपीटी का एक सर्कुलर है जिसके कारण डीओपीटी भारत सरकार का कार्मिक विभाग है, जिसके माध्यम से एक व्यवस्था की गई है कि अब कोई भी परीक्षा होगी उस परीक्षा में जो जिस कोटि का रहेगा उसी कोटि में रहेगा। पहले जो व्यवस्था थी कि अगर कोई दलित, आदिवासी, पिछड़ा, ओबीसी अपने कोटा से ज्यादा सामान्य कोटा का नंबर लाता है तो उसको प्रमोट कर दिया जाता था सामान्य कोटि में। लेकिन अब इस व्यवस्था को बदल दी गई है डीओपीटी के आदेश के अनुसार। बदलने का परिणाम यह हुआ कि जो लोग जैसे अनुसूचित जाति को 15%, तो चाहे कितना भी नंबर लेकर के आएगा अनुसूचित जाति के लोग, उसको 15% के अंदर ही रहना होगा। यह व्यवस्था की गई है। साढ़े सात प्रतिशत आदिवासियों का आरक्षण है, साढ़े सात प्रतिशत में ही आदिवासी लोग रहेंगे, चाहे जितना भी नंबर लेके आए। अब उनको जनरल कोटे में प्रमोट नहीं किया जाएगा। ओबीसी को 27% दिया गया आरक्षण, वो 27% में ही रहेंगे, ऊपर नहीं जाएंगे। और अब एक और हो गया है पिछड़े वर्गों के लिए क्रीमी लेयर। क्रीमी लेयर का परिणाम यह हुआ कि जब 15वीं लोकसभा संघ लोक सेवा आयोग की का जो रिजल्ट आया, उस रिजल्ट में दर्जनों ऐसे लड़के कंपीट किए जिनकी आय 6 लाख रुपए से वार्षिक ज्यादा थी। परिणाम स्वरूप जिनकी आय 6 लाख रुपए से ज्यादा थी और उनके नियुक्ति के लिए, चयन के लिए कार्मिक विभाग डीओपीटी में नाम भेज दिया गया, लेकिन 6 लाख रुपया से ज्यादा आय होने के कारण कार्मिक विभाग से उनको वापस ले लिया गया। उनका नाम डीओपीटी ने नाम वापस कर दिया और मना कर दिया नियुक्ति करने से। यह हश्र हुआ। इतना ही नहीं, अब और आगे चलते हैं। आपको हमारे राज्य में, देश में लाखों लाख बैकलॉग अभी हैं पड़े हुए। सभी विभागों में, मंत्रालयों में लाखों सीट ऐसे हैं जो बैकलॉग के पड़े हैं और उस बैकलॉग को पूरा न कर पाए, नहीं कर सके। पिछली सरकार ने तो कहा था कि हर साल हम 2 करोड़ लोगों को रोजगार देंगे, लेकिन हश्र यह हुआ कि जब सत्ता में दिल्ली के गद्दी पर बैठे तो रेलवे का चौदह में, 2014 में 15 लाख स्ट्रेंथ था उसके कर्मचारियों का, वो घट के 13 लाख हो गया। अब होना चाहिए था इसको सत्रह लाख तो घट के हो गया तेरह लाख। उसका सबसे बड़ा कारण एक है कि इन लोगों ने फैसला लिया कि अब क्लास थ्री और क्लास फोर के सर्विसेज को आउटसोर्स करेंगे, ठेकेदारी पर लेंगे, जिसका नतीजा हुआ कि सरकारी महकमों में जो लोग काम करते थे उनकी संख्या घटते जा रही है धीरे धीरे। इस घटने से सबसे बड़ा फायदा क्या है सरकार को? जो ऊपर बैठे लोग हैं उनको, जो जिनके रहमो करम पर या जिनके आदेश से जो नागपुर में बैठ के लोग सरकार को चला रहे हैं, उनको क्या फायदा है? फायदा यह है आउटसोर्स करने से कि बैकलॉग की बात अब नहीं उठेगी और सबको ठेकेदारी में दे देंगे, तो ऑटोमेटिक ये रिजर्वेशन साफ, धीरे धीरे पढ़ाई में साफ, नामांकन में साफ। उत्तर प्रदेश सरकार ने एक फैसला लिया जिसके कारण पिछली वर्ष, पिछले वर्ष जितने भी मेडिकल कॉलेज थे उन सभी मेडिकल कॉलेजों के जो आरक्षण की व्यवस्था थी उसको समाप्त कर दिया गया नामांकन में, और मुस्तैदी के साथ यह कानून झारखंड में लागू हुआ, राजस्थान में लागू हुआ, गुजरात में लागू हुआ, यूपी में लागू हुआ, मध्य प्रदेश में, छत्तीसगढ़ में, जहां जहां भाजपा शासित सरकार थी सभी जगहों पर लागू हुआ। तो कितना बड़े ये हिमायती हैं आप समझ सकते हैं आरक्षण के। दूसरी ओर जो प्रमोशन में आरक्षण था, कोर्ट का सहारा लेकर के प्रमोशन में आरक्षण को समाप्त कर दिया गया, उसके लिए सरकार अब तक संसद में नहीं गई कि बिल बनावें और बिल बना करके प्रस्ताव लावें संसद में पास करा के उसको निरस्त करें, उसके लिए फुर्सत नहीं है। फुर्सत है दीपक जलाने के लिए, फुर्सत है गाय और राम में केवल हमको उलझा के रखने के लिए। तो ये हालात हैं अभी भारत सरकार के। और बिहार में जो प्रमोशन में आरक्षण था, बिहार में क्वांटिफाइबल डाटा का सर्वे भी कराया गया, हम धन्यवाद देंगे इसके लिए, किया इन्होंने। लेकिन साथ ही साथ जो वरीयता मानदंड था अधिकारियों का, कर्मचारियों का, उसको अब बदल दिया गया। तो पूरा का पूरा जो प्रमोशन के आरक्षण को रोक करके, समाप्त करके और पूरा दलित, आदिवासी, पिछड़े समुदाय को, ओबीसी को पर्दे के पीछे रखा जा रहा है। और क्या प्रचार किया जा रहा है? प्रचार है कि हमारा देश तो बहुत आगे बढ़ रहा है। ऐसा आगे बढ़ता है कि गरीब आदमी का सैकड़ों आदमी अपना पैसा भंजाने में सैकड़ों आदमी मर जाता है। डिमोनेटाइजेशन में तो सैकड़ों लोग मर गए, एक भी कोई पूंजीपति तो नहीं मरा, बड़ा आदमी तो नहीं मरा। एक एक कर करके हमारे आरक्षण की जो भीमराव अंबेडकर ने जो हमको दिया था उसको समाप्त करने की साजिश हो रही है और चल रहा है। मित्रों, एक और बड़ी मजे की बात है, स्पेशल कंपोनेंट प्रोग्राम जो दलितों आदिवासियों के लिए है, पिछड़ों के विकास के लिए है, जिसके अंदर राज्य सरकार को, सरकारों को राशि दी जाती है। जनसंख्या के अनुपात में राज्य सरकारों को केंद्र सरकार के द्वारा दलित आदिवासियों और पिछड़ों के विकास के लिए पैसा दी जाती है। अब तक जो जनसंख्या का अनुपात है उसके अनुपात में किसी राज्य को राशि नहीं दी गई, 50% के आसपास ही दिया गया जनसंख्या के अनुपात में। और जो राशि दी गई राज्यों को, वो भी राज्य इसको खर्च पूरा नहीं कर पाया। और जहां खर्च किया वहां उस पैसे को रोड और सड़क और हवाई अड्डा जैसे जगह और बाकी सब कामों को बनाने में लगाया गया। यह है हमारे शीर्ष पर बैठे लोगों की मानसिकता। देते हैं दलितों के, आदिवासियों के विकास के लिए राजी। कहने को है स्पेशल कंपोनेंट प्रोग्राम, कहने को हम दुनिया का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश हैं, हम चीन और अमेरिका से टक्कर ले रहे हैं और हमारे यहां लोग भूखे भी मर रहे हैं, दवा के बिना बेहाल हैं। हॉस्पिटलों का हाल तो आप देख रहे हैं कि क्या हाल है।
एक ही जगह पर गरीब आदमी के लिए एक हॉस्पिटल है, सरकारी हॉस्पिटल, जहां न दवाई है और न डॉक्टर जाते हैं पर्याप्त ढंग से। और डॉक्टर जाके भी क्या करेंगे बेचारे, दवाई नहीं रहेगा तो किसको क्या देगा। तो कभी-कभी डॉक्टरों को भी झेलना पड़ता है। और दूसरी ओर कॉर्पोरेट सेक्टर के ही हॉस्पिटलें हैं। तो मैं इसलिए इस ओर ध्यान आपका दिलाना चाहता हूं। पांच डिसमिल जमीन भूमिहीनों को देना था, यह राज्य सरकार की संकल्प है। आज तक कितने लोगों को दिया गया? तो इन बातों को मैं उठाने के लिए इस फोरम से वंचित वर्ग मोर्चा के माध्यम से आप सब लोगों के सामने आया हूं। न्यायपालिका में आजादी के बाद एक प्रतिशत भी आरक्षण लागू नहीं हुआ, एक प्रतिशत। आज तक आजादी के बाद न्यायिक आयोग का गठन नहीं हुआ। तो क्या मैं इन आवाजों को उठाना बंद कर दूं? तो जब इन आवाजों को मैं उठाने के लिए चला हूं तो कई बार मुझे लोग कहते हैं बगावत कर रहे हैं। तो भाई, अगर सच कहना अगर बगावत है तो समझो हम भी बागी हैं, मुझे कोई इसकी चिंता नहीं। तो मैं बहुत सम्मानपूर्वक कहना चाहता हूं कि जो आवाज है, जो गरीब किसान मजदूरों की आवाज है, डिप्राइव कम्युनिटी का जो आवाज है, मैं इस आवाज को बुलंद करूंगा मजबूती के साथ। और मैं आभार प्रकट करना चाहता हूं जसवंत सिन्हा जी को कि हमको ताकत देने के लिए आए हैं। मैं इनके प्रति नतमस्तक होकर के इनको आभार प्रकट करता हूं इनके प्रति, और आशा ही नहीं विश्वास करता हूं कि इनका सानिध्य मुझे आगे भी मिलता रहेगा और इस लड़ाई को हम जारी रखेंगे। तो मैं इसीलिए इस वंचित वर्ग मोर्चा का गठन किया हूं, वंचित वर्ग मोर्चा का गठन इसीलिए किया हूं। और जिन साथियों ने मुझे इसमें सहयोग किया है, साथ दिया है, हम उनके प्रति भी आभार व्यक्त करते हैं। तो मैं इन सब लोगों को कहूंगा, याद रखिएगा, आलोचना बहुत होगी हम लोगों की। आलोचना से अगर हम घबरा जाएंगे तो काम नहीं चलेगा। इसलिए आलोचना होगी, लेकिन हम लोग अपनी आवाज को बुलंद करते रहेंगे, आगे बढ़ाते रहेंगे। इतना ही के साथ मैं अपनी बात को समाप्त करता हूं।